हेलो बच्चों, मैं उमानाथ पांडे स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel Govt Exams Adda में। बच्चों, CBSE ने class 10th और class 12 के term 1 exam के लिए सैंपल OMR जारी कर दिया और रही सही दुविधा भी दूर हो गई। कल से ही मैं देख रहा हूं बहुत सारे लोग वीडियो बना रहे हैं और बच्चों को डरा रहे हैं कि OMR में ऐसे भरोगे तो ये हो जाएगा, वैसे भरोगे तो ये हो जाएगा। बच्चों, एक स्कूल टीचर होने की वजह से CBSE में मैं चूँकि पढ़ा रहा हूँ, इसलिए मेरा ये कर्तव्य बनता है कि मैं आपको ढंग से समझा दूँ और आपके अंदर जो कोई भी डर है उसको निकाल दूँ। आओ बच्चों, मैं समझा देता हूं कि OMR में क्या करने पर ही आपको प्रॉब्लम होगी और बहुत ही सिंपल सा डिज़ाइन है CBSE के OMR का। और CBSE ने ये सर्कुलर जारी करके सभी प्रिंसिपल्स को बता दिया है कि आपको इसकी प्रैक्टिस करवा देनी है बच्चों को, ताकि बच्चों को भरने में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो आओ बच्चों, मैं सबसे पहले वो दिखा देता हूँ जिसको लेकर के लोग डरा रहे हैं कि ये कॉलम छोड़ दिया, वो कॉलम छोड़ दिया तो ऐसा हो जाएगा, तो वैसा हो जाएगा। ऐसा कुछ भी नहीं है, बहुत ही सिंपल सा डिज़ाइन है और बहुत ही आसानी से आप इसे समझ सकते हो। वैसे तो स्कूलों में आपके समझाया जाएगा, आपके टीचर्स इसको प्रैक्टिस करवाएंगे, लेकिन बेहतर होगा कि आप पहले से इसको थोड़ा सा समझे रहो ताकि आपका वहाँ पर कन्फ्यूज़न क्लियर रहे बच्चों। तो बच्चों, इससे पहले कि मैं वीडियो शुरू करूं, आपसे अनुरोध है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक ना किया हो तो लाइक भी कर दो यार। अब बच्चों, 6 नवंबर को जारी सर्कुलर में CBSE ने सभी प्रिंसिपल से कहा है कि आप इस OMR के सैंपल को देख लीजिए और बच्चों को भी इसकी प्रैक्टिस ढंग से करवा दीजिए। यहाँ पर बहुत सारी बातें लिखी गई हैं, उसको हमको नहीं पढ़ना है, जो पढ़ना है वो मैं आपको समझा दे रहा हूँ। यहाँ पर एक चीज़ आपको अपनी हैंड राइटिंग में लिखना होगा अपनी OMR में, I confirm that all particulars given above आप आर करेक्ट, ये लिखना होगा और उसके बाद में आपको साइन करना होगा। इतनी चीज़ें आपको लिखनी है। उसके बाद में ज़्यादातर बबल्स ही भरने हैं। बबल भरने के लिए या तो आप ब्लू का पेन, ब्लू पेन का यूज़ करेंगे या ब्लैक का यूज़ करेंगे। तो थोड़ा सा मोटे टिप वाला पेन पहले से ख़रीद लीजिए और जिससे आपको भरना है वो आज ही ख़रीद लो तो ज़्यादा ठीक है, क्योंकि उस टाइम पर उस पेन को पकड़ने में प्रैक्टिस वगैरह बनी रहेगी। तो आज ही ख़रीद लो और इस OMR का एक प्रिंट आउट ले लो, 4-5 प्रिंट आउट लेकर के भरने की प्रैक्टिस कर लो। वैसे स्कूल में भी इसको कराया जाएगा। तो ब्लू पेन से ये सारी चीज़ें ब्लू या ब्लैक से भरनी होंगी। उसके बाद में पेंसिल का यूज़ अगर आपने कर दिया बच्चों, पेन का यूज़ तो कर सकते हो ब्लू या ब्लैक का, अगर पेंसिल का यूज़ करोगे तब आपके खिलाफ लीगल एक्शन हो सकता है। आपके खिलाफ ये माना जाएगा कि आपने चीटिंग की है, इस वजह से किसी भी बच्चे को पेंसिल का यूज़ नहीं करना है, ये स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड होगा। और आई थिंक कि इस बार आपको पेंसिल अलाउड भी नहीं होगा अपने साथ ले जाने के लिए। तो इस बात को आप पेंसिल ना ही ले जाओ तो ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि अगर ले गए, मान लिया गलती से भी आपने भर दिया तो आपके खिलाफ यहाँ पर प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी। अब क्या क्या यहाँ पर दिया हुआ है, देखो दिया हुआ है कि 60 क्वेश्चन की जगह होगी, मतलब जो OMR है इसमें 60 क्वेश्चन के गोले बने रहेंगे, आपको सारा नहीं ब्लैक करना है। मान लिया 45 क्वेश्चंस आए हैं तो शुरू से लेकर के 1 से लेकर के 45 तक का ही इवेल्युएशन होगा, उसके बाद कुछ नहीं होगा।
तो 60 की जगह दी गई होगी। अब उसमें यही बात कही गई है कि अगर 45 तक के क्वेश्चंस आए हैं तो सिर्फ 45 तक का ही फिल करना है, उसके आगे अगर आप फिल कर दोगे तो उसका इवैल्यूएशन नहीं होगा। मतलब कि जैसे मान लिया आपने 46 या 47 वाले को भर दिया तो उसमें आपको ना तो नंबर मिलेंगे और ना नंबर कटेंगे, कोई निगेटिव मार्किंग तो यहाँ पर है नहीं। यहाँ पर मैं बता दूँ चार सर्किल दिए होंगे ए बी सी डी। अब आओ मैं नीचे दिखा देता हूँ। और हर एक क्वेश्चन के लिए एक रो में दिए होंगे, जैसे ए बी सी डी। और उसके बाद में जब बच्चों को ये हो कि हाँ हमने जो गोला बनाया है, मतलब जो आप कॉन्फिडेंट हो कि यही सही है, तो उसका गोला आप बनाएंगे और वो भी पेन से बनाएंगे। यहाँ पर साफ साफ लिखा है, एक बात ध्यान से देना, पेन से बनाना है। और जब आपको ये लगे, जब चार circles are over, a box is given in the same row. अभी मैं समझा देता हूँ, चार सर्किल के बाद में एक बॉक्स दिया हुआ है और जो चीज़ आपने सर्किल में गोला किया है वही ऑप्शन अगर आपको लग रहा है कि करेक्ट है तो बॉक्स में भरना है ए बी सी या डी। आओ हम आपको समझा दें। हेलो बच्चों, जब से पैंडमिक स्टार्ट हुआ है तब से हम देख रहे हैं कि हमारे एजुकेशन पॉलिसीज़ में काफ़ी सारे चेंजेस हो रहे हैं और उसमें भी अगर आप CBSE के क्लास टेंथ या ट्वेल्थ में पढ़ रहे हैं तो आपको पता ही होगा कि रिसेंटली CBSE ने अनाउंस किया है कि बोर्ड्स के एग्ज़ाम इस बार दो पार्ट्स में होंगे, जिसमें फर्स्ट पार्ट यानी कि term 1 exam नवंबर दिसंबर में होने वाला है, जो कि एमसीक्यू बेस्ड होगा, जिसमें चालीस नंबर के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। ये काफ़ी रिसेंट चेंजेस हैं और हमें से बहुत सारे लोगों को पता भी नहीं है कि इसे अटेम्प्ट कैसे करना है, क्योंकि कोई मॉक सीरीज़ भी अभी तक अवेलेबल नहीं है। लेकिन आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि Unacademy लेकर आया है खास आपके लिए all India mock test for class tenth and twelfth. इस टेस्ट की डिटेल्स कुछ इस तरह से हैं। बच्चों, 11 सितंबर से हर सैटरडे, संडे, मंडे, ट्यूसडे को शाम 5 बजे class 10 के मैथ और साइंस, class 12 के physics, chemistry, mathematics, biology, accountancy, business studies और इकोनॉमिक्स के टेस्ट करवाए जाते हैं। लेटेस्ट CBSE के exam pattern के हिसाब से बनाए गए इस टेस्ट में आपको मिलेगा ऑल इंडिया रैंक और डिटेल्ड स्कोर कार्ड, जो कि आपको लाइव टेस्ट के बाद मिलेगा। डिटेल परफॉर्मेंस रिपोर्ट से आप पता कर पाएंगे अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेस। इतना ही नहीं बच्चों, टॉप 3 विनर्स को मिलेगा प्लस subscription 31 दिसंबर तक और हर सब्जेक्ट के टॉपर को मिलेगा one to one mentorship top educators से। तो लर्नर्स, इससे बेहतर मौका नहीं मिलेगा आपको प्रैक्टिस करने के लिए आपके एग्जाम term 1 exam के लिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, अभी जाएं, फ्री में इनरोल करें और यूज़ करें मेरा कोड GEA। आप इसी कोड को यूज़ करके Unacademy subscription के किसी भी subscription पे पा सकते हो 10% ऑफ। देखो बच्चों, ये है आपकी OMR sheet और यहाँ पर ये सारी डिटेल्स आपको भरनी है। रोल नंबर भरना है, अपने इसको शब्दों में भरना है, परीक्षा का डेट वगैरह भरना है, सारी चीज़ें आप समझ लोगे। और यहाँ पर आपको दिया हुआ है कि क्या गलत है, क्या कौ-, कौन सा तरीका गलत है वो देख लो कि मतलब एक में दो से ज़्यादा आप एक से ज़्यादा नहीं भरोगे, ये सब तरीके गलत हैं, इस तरीके से नहीं करना है। करेक्ट तरीका यही है कि जिसमें आ रहा है उसमें एक गोला आप भर दीजिए। अब इसने अभी जो हमने पॉइंट आपको समझाया है उसका मतलब क्या है। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं इसमें से कोई एक क्वेश्चन हम सेलेक्ट कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर हम 3 सेलेक्ट कर लेते हैं। 3 में से आपको लगता है कि क्वेश्चन बी सही है, हमारा आंसर बी सही है, तो आपने बी पर गोला बनाया और यहाँ भी आपने बी लिख दिया।
आपने बी का गोला बनाया और यहाँ भी आपने बी लिख दिया। अगर आप इसमें बी नहीं लिखोगे तो ये माना जाएगा कि आपने उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं किया है। मान लीजिएगा बच्चों, जो गोला आप इसमें भरोगे वही यहाँ पर लिखोगे। इन केस अगर आपको ऐसा लगता है कि आपने यहाँ पे गलत भर दिया है तो आप कुछ भी यहाँ पर सी वाले ऑप्शन में भर सकते हो। मतलब जो बॉक्स खाली होगा यहाँ पर आपने, आपको लगता है कि नहीं ए वाला सही था, हमने बी भर दिया, तो अगर आपने यहाँ पर ए लिख दिया तो आपका आंसर ए माना जाएगा। अगर आपने यहाँ बी लिख दिया तो आंसर बी माना जाएगा। वैसे उम्मीद आपसे ये की जाती है कि जो गोला आप यहाँ पे सर्किल करो वही गोले का ऑप्शन यहाँ पर लिखो। अगर आपने यहाँ पर दूसरा कुछ लिखा तो वो चेक होगा, कुछ नहीं लिखा तो ये क्वेश्चन चेक ही नहीं होगा। और आपसे ये भी कहा गया है कि अगर आपको लगता है कि नहीं इसका आंसर आपको नहीं आता तो आप लास्ट में जो दिया हुआ है ये वाला, इसको 3 नंबर का, इसको सर्किल कर दीजिए तो आपका वो क्वेश्चन चेक नहीं होगा बच्चों। तो वही बात हमने आपसे बताई है, वही चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है कि अगर आपने बॉक्स के बाद में किसी सर्किल को गोला कर दिया, जैसे 3 नंबर दिया हुआ था, ये बॉक्स बना था, इस बॉक्स के बगल में यहाँ पे 3 नंबर लिखा हुआ था, अगर इसको आपने गोला कर दिया, सर्किल भर दिया, इसका मतलब है कि आपने उस क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया है। इस बात को ध्यान से समझ लो। यहाँ पर कहा गया है कि बच्चे वही गोला बनाएं जो उनको सेटिस्फैक्ट्री हो, कि मतलब उनको पता हो कि हमने सेटि हम इसको जानते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपको किसी क्वेश्चन का आंसर आ रहा है तो वही गोला आप बनाएंगे और उस गोले वाला ऑप्शन यहाँ पर लिखेंगे कि आपने यहाँ पर लिखा है। अगर उसके सामने वाला, जैसे 9 नंबर यहाँ पर है, 9 नंबर का गोला यहाँ है, अगर आपने इसको भी काला कर दिया, इसका मतलब है कि आपने इसको अटेम्प्ट नहीं किया है। बस इतनी सी बात आपको इसमें समझनी है। हाँ, एक बात समझनी, मान लिया 45 क्वेश्चंस आए और यहाँ पर गोले तो ज़्यादा दिए हैं, अब 45 आए और आपने यहाँ पर 49 वाला भी फिल कर दिया, ये वाला भी फिल कर दिया, ये वाला भी फिल कर दिया, ये वाला भी, तो ये सब चेक नहीं होंगे। इस बात को ही आपको समझना है। बाकी इसमें आपको कुछ समझना ही नहीं है। जो लोग डरा रहे हैं वो फालतू का डरा रहे हैं। इसमें बस समझ लो करना क्या है। एक बार फिर से मैं रिवाइज कर दूं। मान लिया पहले क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही है तो आपने बी वाला गोला भरा, बी यहाँ भी लिखोगे, अगर नहीं लिखोगे तो ये चेक नहीं की जाएगी कॉपी। अगर आपको लगता है कि आपने गोला काला कर दिया, बी वाला सही है, सी वाला, तो यहाँ बॉक्स में सी लिख दोगे। अगर आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है तो इसके सामने वाला ये सर्किल फिल नहीं करोगे। अगर आपने मान लिया चौथा क्वेश्चन छोड़ दिया, आपको नहीं आता है, तो आप यहाँ सर्किल फिल कर दोगे। अगर नहीं फिल करोगे तो भी आपका वो चेक नहीं होगा। ये आपको अनिवार्य है और इन्विजिलेटर्स आपका चेक करेंगे। बाकी इसमें कुछ है ही नहीं कि आपकी OMR नहीं चेक होगी। हमने देखा 3-4 वीडियोस को, लोगों ने अच्छा खासा बच्चों को डराया हुआ है।
यहाँ पर ये साफ साफ CBSE ने कह दिया है कि जो आपने बॉक्स में रिप्लाई लिख दी होगी, जैसे ए बी सी डी का ये गोला आपने भर दिया, ए बी सी डी था, आपको बी लगा कि बी सही है, आपने बी वाला भर दिया और इसके बाद में आपने इसमें बी भरा तो ठीक है। अगर आपने इसमें सी भर दिया तो बी के अलावा ये बी वाला नहीं चेक किया जाएगा, सी मान लिया जाएगा आपका आंसर। तो यहाँ पर पॉइंट में यही कहा गया है, reply written in the box will be treated as final. यहाँ पर if the box is empty and the response is marked in the circle it it will be considered. देख लो, ध्यान से समझ लो नौवें वाले पॉइंट को। अगर आपने इस बॉक्स को एम्प्टी रखा, मतलब आपने सर्किल तो बना दिया, यहाँ सर्किल कर दिया, लेकिन ये वाला बॉक्स आपका एम्प्टी है, उस कंडीशन में क्या होगा, आपने बॉक्स को एम्प्टी छोड़ दिया तो इसको क्या कंसीडर किया जाएगा कि question has not been attempted. मतलब जो आप यहाँ गोला बनाओगे उसका ऑप्शन यहाँ पर लिखोगे, अगर नहीं लिखोगे तो मान लिया जाएगा कि आपने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं किया है। ध्यान से समझ लो बच्चों। लेकिन अगर आपने ये बॉक्स भर दिया, यहाँ पर कुछ लिख दिया, सी लिख दिया, डी लिख दिया, ए लिख दिया और आपने गोला नहीं भरा, मतलब ये चारों गोले ऐसे खाली छोड़ दिए, तो भी मान लिया जाएगा कि आपने उत्तर दिया है। पॉइंट नंबर टेन में लिखा हुआ है कि अगर आपने बॉक्स में लिख दिया और गोलों को नहीं भरा, लेफ्ट ब्लैंक छोड़ दिया, तो माना जाएगा कि आपने क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया है। याद रखिएगा बच्चों, अगर ऑल द थ्री और फोर सर्कल्स, इसको समझ लो पॉइंट नंबर इलेवन को, ये भी इंपॉर्टेंट है। कह रहे हैं कि जो चार सर्किल बने हुए हैं ए बी सी डी वाले, इनको भी आपने नहीं भरा। मैं यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पर कर दे रहा हूँ ऊपर वाले में कि आपने चारों सर्किल भी नहीं गोला किया, इसमें कुछ नहीं किया, एक जो बॉक्स बना था इसमें भी कुछ नहीं लिखा, और उसके बाद में जो यहाँ पर जैसे मान लिया क्वेश्चन नंबर वन था, यहाँ भी क्वेश्चन नंबर वन लिखा है, इसको भी कुछ नहीं किया, तो भी मान लिया जाएगा कि आपने क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं किया है। तो बस इतना ही समझना है, बाकी कुछ नहीं है। और CBSE जल्दी से जल्दी आपके OMR sheet को मतलब भेज देगी स्कूलों में, वो लोग इस पर प्रैक्टिस करवाएंगे। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमको ज़रूर बताइएगा। हमारी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं हैं आपके अच्छे रिजल्ट के लिए। All the best, may God bless you. Thank you for watching this this video बच्चों।